दोस्तो हमारे चैनल घरेलू निस्के को लाइक करें, कमेंट करें, सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें सेहत मंद रहने के लिए फल खाने की सलाद दी जाती हैं फलो की बात करते ही सेब, संत्रा, अनार और केला जैसे फलो के नाम जहन में आते हैं लेकिन चमकीले और गुलाबी रंग का ड्रेगन फ्रूट भी सरीर को कई फायदे मिलते हैं ड्रेगन फ्रूट को पिताया के नाम से भी जाना जाता है इसका साइन्टिफिक नाम हीलो सेरेसिस अंडस है यह फ्रूट कमल जैसा दिखता है इसलिए इसे संस्क्रत में कमलम कहा जाता है ड्रेगन फ्रूट दो तरह का होता है एक सफेद गुदे वाला और दूसरा लाल गुदे वाला इसका स्वाद काफी हद तक कीवी और नासपाती से मिलता जुलता है यह फल ना सिर्प खाने में स्वादिस्ट होता है बलकि सेहत के लिए भी बहुत लाबकारी होता है ड्रेगन फ्रूट पोसक तत्तों से भरपूर होता है इसमें विटामिन सी प्रोटीन फाइबर पोली अनसैचूरेटिड फेटी एसिड केरोटीन और ए इज की अती बेकार होती है इसी तरह ड्रेगन फ्रूट का ज्यादा सेवन करने से सेहत को कुछ नुकसान भी हो सकते हैं आईए जानते हैं ड्रेगन फ्रूट के फाइदों के बारे में दिल की सेहत के लिए फाइदेमंद दोस्तों ड्रेगन फ्रूट का सेवन दिल के स्वा मुस्त रख्ने में मदद करता है इसमें मुझूद Antioxident सरीर दिये संचार को बहतर बनाने में मदद करते हैं इसमें मुझूद मेगनीसम से इस ट्रोक अर्ज हार्ट अटेक जैसे दिल की बिमार्यों करक्ता कम होता है कोलेस्टोल को कम करेठेगन फ्रूट का सेवन करने से कोलेस्ट्रोल के लेवल को कम करने में भी मदद मिलती हैं सरीर में कोलेस्ट्रोल की अधिक मात्रा से दिल की बिमारियों का खत्रा बढ़ता है ड्रेगन फ्रूट में पोली अनसेचूरेटिड फेट ओमेंगा 3 और ओमेंगा 6 फेटी एसिड जैसे तत पाई जाते हैं जो कोलेस्ट्रोल को कम करने में भी मदद करते हैं ड्रेगन फ्रूट खाने से सरीर में बैड कोलेस्ट्रोल कम होता है और अच्छे कोलेस्ट्रोल को बढ़ाने में भी मदद मिलती हैं ड्रेगन फ्रूट खाने से पेट से जुड़ी हुई बिमारियों में भी अधिक मात्रा होती हैं ड्रेगन फ्रूट का सेवन करने से मल त्यागने में मदद मिलती हैं जिससे कबज की समस्या दूर होती हैं इसके अलावा यह हैं कोईल्टिस और इरिटेबल बावल सिंड्रोम जैसी बिमारियों के इलाज में भी फाइदेमद होता हैं पेट समंधी बि जुड़ी हुई बिमारियों में भी लाब होता हैं दरसल ड्रेगन फ्रूट में फाइबर भरपूर मात्रा में मुझूद होता हैं जो पाचन के लिए फाइदेमद होता हैं इसके अलावा इसमें पानी की भी अधिक मात्रा होती हैं ड्रेगन फ्रूट का सेवन करने से मल त syndrome जैसी बिमारियों के इलाज में भी फायदिमन्द होता हैं खून की कमी दूर करें जिन लोगों को एनिमिया की सिकायत होती हैं उन्हें भी dragon fruit खाने की सलाद दी जाती हैं सरीर में खून की कमी के कारण ठकान और कमजोरी मैसूस हो सकती हैं दरसल dragon fruit में भरपूर मात्रा में iron हो जिन मैलाओ को खून की कमी की सिकायत होती हैं उन्हें भी dragon fruit का सेवन करना चाहिए रोग परती रोधक चमता को बढ़ाता है ड्रेगन fruit का सेवन करने से immunity मजबूत बनती हैं सरीर का immune system कमजोर होने के कारण हम बीमारियों की चपेट में जल्दी आ सकते हैं ऐसे में immunity बढ़ान हैं दरसल इसमें vitamin C और antioxidant भरपूर मात्रा में होते हैं जो immunity बुष्ट करने में मदद करते हैं ड्रेगन fruit का सेवन करने से सरीर को पोसन मिलता है और कई बीमारियों से बचाओ होता है मजबूत दात व्य हड्डियों के लिए dragon fruit का सेवन करने से हड्डियां और दात मجबूत बनते हैं दरसल इसमें बात्र में calcium और फासपोरस पाया जाता है जो हड्डियों और दातों को मजबूती देने के लिए फायदेमंद हैं ड्रेगन फूरूट का सेवन करने से जोडो और दातों में दर्द की समस्या दूर होती हैं आईए जानते हैं ड्रेगन फूरूट के नुकसान के बारे में ड्रेगन फूरूट का सेवन करने से स्वास्ते को कई लाब मि ड्रेगन फ्रूट में फायबर की अच्छी मातरा पाई जाती हैं इसलिए ये वजन घटाने में मददगार साबित हो सकता हैं हालकि इसमें सुगर की मात्रा अधिक होती है जिससे वजन बढ़ सकता है ड्रेगन फ्रूट का जादा सेवन करने से वजन घटाने में धिक्कत हो सकती है अगर आप वजन कम करना चाते हैं तो इसका सेवन सीमित मात्रा में ही करें दस्त की समस्या ड्रेगन फ्रूट का सेवन क करने से कवज की समस्या दूर होती हैं इसमें मुझू तत्व मल को मुलायम बनाते हैं जिससे मल त्यागने में आसानी होती हैं हाला कि इसका अधिक सेवन करने से धस्त की समस्या हो सकती हैं इसलिए इसका बहुत जादा सेवन न करें झाल